हेलो साथियों मैं साके तुमार जैसा कि मेरा पोटो आपको वीडियो में दिख रहा होगा मैं अभी SSF में कारियात हूँ SSF मतलब सचिवाले सुरक्षाबल जो की SSJD के अंतरगत आती है इसमें पोस्ट आता है SSF तो आज इसी से रिलेटेड हम कुछ बात करने वाले हैं तो जो भी मेरे चैनल पर नए आये हैं या जो भी मेरे वीडियो पहली बार देख रहे हैं वो इसको सब्सक्राइब कर लेजिए वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए जैसा कि मेरे पास एक अभी न्यूज जाया था मेरे दोस्त ने भेजा है वो भी आपको दिखाएंगे उसमें यह बताया मतलब एक नोटी समको दिया गया भेजे हैं जिस पर एससे जीडी 2022 की नई वेकेंसी तो चलिए हम उसको ओपन करते हैं यह मेरे दोस्त हैं जो बेसिकली मैं जहानावाद का हूँ और यह अरवल के हैं तो इन्होंने ही हमें भेजा है मेरे साथ ही SSF में कारियरत हैं तो इन्होंने अभी जस्ट कुछ दिपाले हमें यह मैसेज दिया मैसेज भेजा कि SSJD की नई वेकेंसी जो मतलब 2022 की वेकेंसी आने वाली थी दिसंबर में उसका नोटिफिकेशन आ चुका है तो चलिए आपके सामने नोटिस खोल चुका है इसमें जो नोटिस आया है इसमें जो डेट दिया गया है कि जो ऑनलाइन अप्लिकेशन जो होंगे वो 10-12-2022 से 19- 1-2023 तक होंगे 10-10 दिसंबर से शुरू होंगे और 19 जनवरी तक आपका जो है ऑनलाइन अप्लिकेशन का डेट है उसके बाद जो है आपका ऑफलाइन का वे दिया हुआ है कि ऑफलाइन चलान भी जैसे ऑनलाइन चुना कर सकते हैं ऑफलाइन चलाना करना हो तो उनके लिए 20 तारीक तक का डेट है और इसका जो है कम्प्यूटर बेस एक्जाम जो हमारा फॉस्ट एक्जाम होता है वो आपका मार्च 2023 में इसमें दिया गया है कि मार्च 2023 में होगा कि यह कितना सही है और किदना गलत है यह से कलेंडर से हमें पपके दिन ज्ल जाएगा तो आए सोसी कलेंडर को चेक करते हैं कि यहाम्लोड अगेन पर पार अम से कोल करके रखा है कि यहां पर लेलिए से कटेंडर यहां करते हैं कि यहां पर आपको मल्टी टास्किंग का यह सारे का है इसमें यहां पर रही है हां नीशे में 14 नंबर इस दिन से यह सुरू होगा और यह चलेगा उनीश एक दोहजर तेश तक मतलो इसका लास्ट डेट उनीश जो फॉर्म का आपका लास्ट डेट होगा वह उनीश एक दोहर तेश मतलब उनीश जन्वरी तक का होगा इसका जो एक्जाम का है मन्थ ओफ एक्जाम देखे उपर में लिखा हुआ है मन्थ ओफ एक्जाम इसका मार्च से अप्रेल के बीच बढ़ा जा रहा है तो इसी के बेस पर जो है वो नोटिस आया है बट अभी तक एससी ने अपने जो नोटिफिकेशन है वहाँ पर इसको अप्लोड नहीं किया है बट ये इससी का ही है कुछ दिर में आपको अप्लोड मिल जाएगा कुछ दिर एक या दो दिन में आपको अप्लोड मिल जा सकता है तो शलिए अप लोग के लिए नया गुड नियूज है नय लोग के लिए भी बहतर है जो पूरान तयारी कर रहे हैं उनके लिए अच्छा है कि उनको दुबारा चांस मिला है अभी जैसे पुरानी जो भरती थी जो सायद 2021 में आई थी तो उसका computer basic exam उसका result और उसका physical यह सारा पूरा हो चुका है और medical का डेट वी सायद आ गया है CRPF उसका medical लेगा तो जो बच्चे उसमें नहीं clear कर पाएं है या जिनका कुछ नंबर से छट गया है उनके पास एक नया चांस मिला है कि उसको फिर से अपना जो सपना है उसको साकार कर सके फोर्स लाइन में आने का जो सपना होता है और वह भी सेंट्रल फोर्स का मुसाकार करें इस नहीं भरती के साथ इसमें सीट भी अच्छा खासा है लगवाग 56302 सेट दिया गया है तो इस पर कभी और चर्चा करेंगे वीडियो लंबा ना हो मेरा नोटिफिकेसन बहुत जाँ आता है तो किसी और समय चर्चा करेंगे किसी और वीडियो में वीडियो अच्छा लगए तो जो भी दोस्त लोग हैं जिनको इस भरती के बारे में ना पता है उन तक जरूर यह वीडियो पहुँचा है ताकि आपके चरिये उनको भी यह पता चल सके कि यह भरती आ गई है और इसका इसकी जो तैयारी है वो अभी से ही सीरियस लेवल में सुरू कर दिए ठीक है फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक वार फिर से वीडियो को लाइक सबसे पहला काम करना है अगर आपको पसंद आया तो सिस्क्राइब कर देजिए और अपने दोस्तों में सेर कर दीजिए थैंक यू